हेलो सुप्रभात साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel CDP queen Himanshi ma'am पर। मेरा नाम है रवि और आप मेरे साथ कर रहे हैं अपनी सीटेट सेकंड पेपर के लिए सामाजिक विज्ञान की प्रैक्टिस क्लासेस। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। क्लास को शुरू करने से पहले एक बार सभी लोगों से क्लास को शुरू करने से पहले एक बार सभी लोग वीडियो को सभी के पास में शेयर कर दीजिए और सभी साथी मित्रों को जोड़ लीजिए। उसके बाद शुरू करते हैं अपनी क्लास। आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज की क्लास में रहने वाले हैं। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन है आज का, रंगोली भारत के किस क्षेत्र की प्रमुख लोक कला शैली है? आपको बताना है कि रंगोली भारत के किस क्षेत्र की प्रमुख लोक कला शैली है। पहला ऑप्शन है महाराष्ट्र, दूसरा है मध्य प्रदेश, तीसरा है राजस्थान और चौथा है तमिलनाडु। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। अधिकतर लोग इसमें रंगोली का नाम लेते ही राजस्थान या तमिलनाडु की तरफ पहुंच जाते हैं, लेकिन इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। क्या हो जाएगा? महाराष्ट्र इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल सही आंसर है। रंगोली भारत के महाराष्ट्र क्षेत्र की प्रमुख लोक कला या शैली है, इसको याद रखेंगे आप लोग। देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर दो है, अल्पना भारत के किस क्षेत्र की प्रमुख लोक कला शैली है? आपको बताना है अल्पना जो है ये भारत के किस क्षेत्र की प्रमुख लोक कला शैली है। तो सभी लोग ऑप्शन देखिए और इसका आंसर कीजिए। पहला ऑप्शन है चंडीगढ़, दूसरा है पश्चिम बंगाल, तीसरा है पंजाब और चौथा है केरल। तो आपको बताना है कि अल्पना भारत के किस क्षेत्र की प्रमुख लोक कला शैली है। क्वेश्चन नंबर दो का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा? अल्पना पश्चिम बंगाल के क्षेत्र की प्रमुख लोक कला शैली है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर इसका। देखते हैं अगला क्वेश्चन, भारत में पुनर्जागरण का जनक कहा जाता है। आपको बताना है कि भारत में पुनर्जागरण का जनक किसे कहा जाता है। पहला ऑप्शन है महात्मा गांधी, दूसरा है राजा राम मोहन राय, तीसरा ऑप्शन है स्वामी विवेकानंद और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो आंसर कीजिए क्वेश्चन नंबर थ्री का, भारत में पुनर्जागरण का जनक किसे कहा जाता है। जितने साथी लोग जुड़ चुके हैं चैनल पर एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने साथी मित्रों के पास में, और जो लोग नए जुड़ रहे हैं वो सभी लोग हमारे इस चैनल को Subscribe कर लीजिए। आपकी CTET और UPTET की कई सारी क्लासें कराई जा चुकी हैं, अगर आपने नहीं देखी है तो पीछे जाइए और देखिए क्लासों को, बहुत ही बेहतरीन क्लासें पड़ी हुई हैं। तो इसका जो लोग कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी उनका हो जाएगा बिल्कुल सही। राजा राम मोहन राय भारत में पुनर्जागरण का जनक इनको बोला जाता है। किसको? राजा राम मोहन राय को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार है, संत कबीर का जन्म कहाँ हुआ था? आपको बताना है कि संत कबीर का जन्म कहाँ हुआ था। पहला ऑप्शन है वाराणसी, दूसरा है हैदराबाद, तीसरा है मथुरा, चौथा है दिल्ली। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। संत कबीर का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, संत कबीर का जन्म कहाँ हुआ था? बनारस या फिर वाराणसी में हुआ था। ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही आंसर है। इसको याद रखना, कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है ये। आगे देखते हैं, महावीर का जन्म किस राजघराने में हुआ था? आपको बताना है महावीर का जन्म किस राजघराने में हुआ था। पहला ऑप्शन क्षत्रिय, दूसरा है शाक्य, तीसरा है लिच्छवी और चौथा है सातवाहन। तो बताइए इन चारों में से महावीर का जन्म किस राजघराने में हुआ था?
क्वेश्चन नंबर पाँच का जो लोग कर रहे हैं ऑप्शन नंबर वन, उनका हो जाएगा बिल्कुल सही। महावीर का जन्म हुआ था क्षत्रिय घराने में। कहाँ हुआ था? क्षत्रिय घराने में हुआ था महावीर का जन्म। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स है, बुद्ध किस वंश से संबंधित थे? आपको बताना है बुद्ध किस वंश से संबंधित थे। पहला ऑप्शन है शाक्य, दूसरा है सात्विका, तीसरा है कुरु और चौथा ऑप्शन है मौर्य। तो आपको बताना है कि बुद्ध किस वंश से संबंधित थे। काफ़ी आसान क्वेश्चन, अगर आपको पता है तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। क्या हो जाएगा? बुद्ध जो है शाक्य वंश से संबंधित थे। किससे थे? शाक्य वंश था इनका। आगे देखते हैं क्वेश्चन है, ज्ञान प्राप्ति से पूर्व महावीर का नाम क्या था? आपको बताना है कि ज्ञान की प्राप्ति से पूर्व महावीर का नाम क्या था। पहला ऑप्शन है वर्धमान, दूसरा है अंशुमान और तीसरा है सुधाकर, चौथा है सोमदत्त। तो बताइए वर्धमान, अंशुमान और सुधाकर, सोमदत्त, इनमें से ज्ञान प्राप्ति से पहले महावीर का क्या नाम था? क्वेश्चन नंबर सात का जो लोग कर रहे हैं ऑप्शन नंबर वन, उनका हो जाएगा बिल्कुल सही। क्या था? वर्धमान नाम था इनका ज्ञान प्राप्ति से पहले महावीर स्वामी का। आगे देखते हैं क्वेश्चन है, कथक कहाँ कहाँ का नृत्य? आपको बताना है कि कथक कहाँ का नृत्य है। पहला है उत्तरी भारत, दूसरा है मणिपुरी, तीसरा है उड़ीसा और चौथा है केरल। तो बताइए उत्तरी भारत, मणिपुर, उड़ीसा, केरल, कथक इनमें से कहाँ का नृत्य है? तो इसका जाएगा ऑप्शन नंबर वन, कथक कहाँ का है? उत्तरी भारत, यानी ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल सही जाएगा। खोटा नृत्य का संबंध किस नृत्य शैली से है? तो बताइए मुखौटा नृत्य का संबंध किस नृत्य शैली से है? पहला ऑप्शन है कुचिपुड़ी, दूसरा है मणिपुरी, तीसरा है कथकली और चौथा है ओडिसी। तो आपको बताना है कि मुखौटा नृत्य का संबंध किस नृत्य शैली से है। क्वेश्चन नंबर नौ का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, किससे है? मुखौटा नृत्य का संबंध है कथकली से। किससे है? कथकली। आगे देखते हैं क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक शास्त्रीय नृत्य नहीं है? आपको बताना है इनमें से कौन सा शास्त्रीय नृत्य नहीं है। पहला है उड़ीसी, दूसरा है मणिपुरी, तीसरा है गरबा, चौथा है कथक। तो बताइए इनमें से कौन सा एक ऐसा नृत्य है जो शास्त्रीय नृत्य की श्रेणी में नहीं आता है? तो ओडिसी, मणिपुरी और कथक तो शास्त्रीय नृत्य में आते हैं, लेकिन गरबा जो है ये शास्त्रीय नृत्य की श्रेणी में नहीं आता, यानी इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में से किस नृत्य का उद्भव उत्तर भारत में हुआ? पहला है कथक, दूसरा है भरतनाट्यम, तीसरा है मणिपुरी, चौथा है कथकली। तो बताइए इनमें से किस नृत्य का उद्भव उत्तर भारत में हुआ था? क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सभी लोग आंसर करेंगे एक बार, और जितने लोग जुड़ चुके हो वीडियो को शेयर कर दीजिए सभी के पास में, एक बार सभी को जोड़ लीजिए। और जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं या फिर बाद में देखने वाले हैं, सभी लोग वीडियो को शेयर कर दीजिए सभी के पास में। तो इसका जाएगा ऑप्शन नंबर वन, कहाँ पे हुआ था? कथक। निम्नलिखित में से किस नृत्य का उद्भव उत्तर भारत में हुआ था? तो हुआ था कथक। आगे देखते हैं, भारत के किस भाग में बम्बू नृत्य प्रसिद्ध है? आपको बताना है इनमें से भारत के किस राज्य में बम्बू नृत्य प्रसिद्ध है। तो बताइए आप लोग इसमें क्या हो जाएगा, सभी लोग इसका आंसर करेंगे।
भारत के किस भाग में बम्बू नृत्य प्रसिद्ध है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो लोग कर रहे हैं वन, उनका हो जाएगा बिल्कुल सही। कहाँ पर होता है ये? मेघालय में होता है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह, कर्नाटक की लोक रंगभूमि है। आपको बताना है कि कर्नाटक की लोक रंगभूमि क्या है। पहला ऑप्शन है यक्षगान, दूसरा है भवाई, तीसरा है भगवत मेला, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो बताइए कर्नाटक की लोक रंगभूमि है, इसका आंसर करेंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर तेरह का जो लोग कर रहे हैं ऑप्शन नंबर वन, उनका हो जाएगा बिल्कुल सही। कर्नाटक में कौन सा होता है? यक्षगान होता है। कर्नाटक का कौन सा है? यक्षगान। आगे देखते हैं, चरकुला प्रमुख लोक नृत्य है। आपको बताना है कि चरकुला प्रमुख लोक नृत्य कहाँ का है। पहला ऑप्शन है बुंदेलखंड, दूसरा है अवध, तीसरा है ब्रजभूमि और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो सभी लोग आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह का क्या हो जाएगा यहाँ पर? चरकुला प्रमुख लोक नृत्य कहाँ का है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कहाँ का है ये? ब्रजभूमि का है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, तमाशा संगीत नाटक का प्रसिद्ध लोक स्वरूप है और यह संबंधित है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र। तो आपको बताना है कि तमाशा संगीत नाटक का प्रमुख लोक नृत्य कहाँ से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सभी लोग आंसर कीजिए एक बार। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि डी, महाराष्ट्र में संबंधित है ये तमाशा। तमाशा संगीत नाटक कहाँ का है? यह है महाराष्ट्र का। आगे देखते हैं, ईसा मसीह का जन्म स्थल है। आपको बताना है कि ईसा मसीह का जन्म स्थल कौन सा है? मक्का, मेसिडोनिया, बेथलेहम या फिर बगदाद। ईसा मसीह का जन्म स्थल क्वेश्चन नंबर सोलह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कौन सा है? बेथलेहम। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वह स्तूप स्थल जिसका संबंध भगवान बुद्ध के जीवन की किसी घटना से नहीं है। तो इनमें से ऐसा कौन सा स्थल है जो भगवान बुद्ध के जीवन की किसी भी घटना से नहीं है? पहला है सारनाथ, दूसरा है सांची, तीसरा है कुशीनगर, चौथा है बोधगया। तो आपको बताना है इनमें से ऐसा कौन सा स्थान है जो भगवान बुद्ध के जीवन से संबंधित नहीं है। क्वेश्चन नंबर सत्रह का सभी लोग आंसर करेंगे। सारनाथ, कुशीनगर और बोधगया ये तीनों है, लेकिन सांची जो है इसका संबंध नहीं है बुद्ध के जीवन से। आगे देखते हैं, आपको बताना है गौतम बुद्ध की माँ किस वंश से संबंधित थी। पहला ऑप्शन है कौशल वंश, दूसरा है शाक्य वंश, तीसरा है माया वंश और चौथा है लिच्छवी वंश। तो बताइए गौतम बुद्ध की माँ किस वंश से संबंधित थी। क्वेश्चन नंबर अठारह का सभी लोग आंसर कीजिए एक बार। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, क्या हो जाएगा? कौशल वंश हो जाएगा इसमें। ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, फलों का अध्ययन कहलाता है। फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? ऑप्शन देखिए और आंसर कीजिए सभी लोग इसका। फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? जितने भी लोग पहली बार आए हैं आज हमारे चैनल पर और हमारी वीडियो देख रहे हैं, अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो चैनल को Subscribe कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जिन्होंने सेलेक्ट किया बिल्कुल सही, पोमोलॉजी कहलाता है, फलों का अध्ययन कहलाता है पोमोलॉजी। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन है, जीवाणु की खोज सर्वप्रथम किसने की?
क्वेश्चन नंबर बीस है, जीवाणु की खोज सर्वप्रथम किसने की? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, बताइए इसमें क्या हो जाएगा। जीवाणु की खोज सर्वप्रथम की थी किसने? ल्यूवेन हॉक ने की थी। किसने की थी? ल्यूवेन हॉक ने की थी सर्वप्रथम जीवाणु की खोज। देखते हैं अगला क्वेश्चन, नोबेल पुरस्कार प्राप्त प्रथम भारतीय महिला। आपको बताना है कि नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारत महिला कौन सी थी इनमें से। क्वेश्चन नंबर इक्कीस का आंसर कीजिए एक बार। तो इसका जो लोग कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिल्कुल सही। मदर टेरेसा को सबसे पहले भारत में नोबेल पुरस्कार महिलाओं में दिया गया था। आगे देखते हैं, भारत रत्न प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन थी? आपको बताना है कि भारत रत्न प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन थी। क्वेश्चन नंबर बाईस का आंसर कीजिए सभी लोग। करने भारत रत्न प्राप्त करने वाली पहली महिला थी श्रीमती इंदिरा गांधी। कौन थी? ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इंदिरा गांधी। आगे देखते हैं, मदुरै कहाँ है? आपको बताना है तमिलनाडु में है, आंध्र प्रदेश में, सिक्किम में या फिर मेघालय में है। मदुरै कहाँ है? मदुरै, ये जो स्थान है मदुरै वो कहाँ पर है? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, क्या हो जाएगा? ये स्थान है तमिलनाडु में। कहाँ है? तमिलनाडु। इसका बिल्कुल सही आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत और चीन के बीच कौन सी रेखा सीमा निर्धारण करने का कार्य करती है? भारत और चीन के बीच में कौन सी रेखा सीमा निर्धारण का कार्य करती है? इसका आंसर कीजिए सभी लोग। पहला है रेडक्लिफ। रेडक्लिफ रेखा क्या भारत पाकिस्तान के बीच में है? आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में बताइए, हम जो बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं कि नहीं। भारत और चीन के बीच में तो मैक मोहन रेखा थी, ऑप्शन नंबर सी। आपको बताना है कि डूरंड रेखा और रेडक्लिफ रेखा किससे किसके बीच में है। कमेंट बॉक्स में आप लोग जरूर बताना ये हमें कि रेडक्लिफ रेखा और डूरंड रेखा किन देशों के बीच में है। आगे देखते हैं, पार्ले ग्रुप के थम्स अप नामक ब्रांड को किस बहुराष्ट्रीय कंपनी ने खरीद लिया था? आपको बताना है कि पार्ले ग्रुप के थम्स अप नामक ब्रांड को किस बहुराष्ट्रीय कंपनी ने खरीद लिया था। तो इसका आंसर कीजिए आप लोग, अगर पता है तो, नहीं तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा? कोको कोला ने खरीदा था इसको। आगे देखते हैं, इनमें से कौन भारतीय बहुराष्ट्रीय कंपनी है? आपको बताना है इनमें से ऐसी कौन सी कंपनी है जो भारत की है। नोकिया, डाबर, सैमसंग या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सी हो जाएगा। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा? डाबर। सी नहीं, इसका हो जाएगा बी। डाबर जो है ये भारतीय बहुराष्ट्रीय कंपनी है। आगे देखते हैं, उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर कीजिए सभी लोग। उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया? सत्रह मार्च, पंद्रह मार्च, उन्नीस अप्रैल या फिर बाईस अप्रैल। आंसर कीजिए इसका, उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पंद्रह मार्च को मनाया जाता है उपभोक्ता अधिकार दिवस। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण संगठन यानी आईएसओ का मुख्यालय कहाँ है? आपको बताना है। अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण संगठन आईएसओ का मुख्यालय कहाँ है? ढाका, जिनेवा, न्यूयॉर्क या लंदन।
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। कहाँ पर है आईएसओ का? जेनेवा में। और किसका किसका है? डब्ल्यू एच ओ का कहाँ है? इसका भी जेनेवा में ही है। आगे देखते हैं, इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। आईएसओ का मुख्यालय कहाँ पर है? जेनेवा में। आगे देखते हैं, भारत के कौन से दो राज्य खनिज तेल के अग्रणी उत्पादक हैं? आपको बताना है। इनमें से भारत के कौन से दो राज्य खनिज तेल के अग्रणी उत्पादक हैं? इसका आंसर कीजिए सभी लोग। क्वेश्चन नंबर उनतीस का आंसर क्या हो जाएगा सभी लोग बताइए एक बार इसको। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, असम एवं गुजरात। क्या हो जाएगा? असम एवं गुजरात भारत में खनिज तेल के क्षेत्र में अग्रणी उत्पादक हैं। आगे देखते हैं, भारत में तेल और प्राकृतिक गैस निगम यानी ओएनजीसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आपको बताना है। भारत में तेल और प्राकृतिक गैस निगम ओएनजीसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? हीरापुर, गुवाहाटी, देहरादून या फिर मुंबई। क्वेश्चन नंबर तीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर, जो लोग सेलेक्ट कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी उनका हो जाएगा बिल्कुल सही। ओएनजीसी का मुख्यालय कहाँ है साथियों? यह है देहरादून में। तो आज की हमारी क्लास यहीं पर होती है समाप्त। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना कि आज की हमारी क्लास आपको कैसी लगी, और आपको नियमित रूप से तैयारी करनी चाहिए क्योंकि एसएसटी जो होता है CTET में जो सामाजिक विज्ञान आती है वो थोड़ी हार्ड होती है, उसकी पेडागोजी के क्वेश्चन काफ़ी बड़े बड़े होते हैं, तो हम आपको वो भी करवा रहे हैं। पेडागोजी की क्लासें भी तीन से चार करवा दी गई हैं सामाजिक विज्ञान की, अगर आपने नहीं देखी है तो प्ले में जाइए और वहाँ से अपनी क्लासों को देखिए। बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको करवा दिए गए हैं सामाजिक विज्ञान में। फिलहाल अभी के लिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और जितने भी लोग नए जुड़े हैं चैनल पर वो लोग चैनल को Subscribe कर लेंगे। बाकी सभी लोग इस वीडियो को समाप्त होने के बाद में अपने सभी साथी मित्रों के पास में शेयर कर देंगे और वीडियो को लाइक कर लेंगे। धन्यवाद, बाय बाय।